बिस्मि ल्लाहिरा कमान योह मैं हूं म모nal अपे लेक्ट्शे में हम पढ़ेंगे के ऊंस क्या होता है और इसके साथ प्रेजेंट इंडेफिनेटी टेंस को इसके साथ पढ़ेंगे यानिक इंटीनलच्षन खरेंगे और प्रेजेंट इनी नेक इनियूट पढ़ेंगे So what is tense, tense का होता है Tense is the time directed by a verb यैनि कि orp है With respect to verb हमारा जूमले को जो time की direction मिलती है उसे हम tense वोता है यैनि कि tense जो है इसका हमारे जूमले के अंदर सिर्फ इतना रोल होता है कि ये हमारे जूमले को With respect to time direction देता है जो हमारा जूमला है उसमें जो action perform हुआ है उसमें जो बात हो रही है वो कौन से जमाने की है माजी की है, हाल की है या मुस्तक्विल की है और जैसे आप लोगों को पता है कितीन ही जमाने होते है जैसे यह जुम्ले अगर आप देखें हमें पता चल रहा है कि यह जुम्ला प्रेजेंट का है वाज लॉफिंग तो वाज से पास्ट का पता चलता है विल कम तो विल से हमें फ्यूचर का पता चलता है तो टेंस जो है जी यह हमारे जुम्ले को विद रिस्पेक्ट टु टाइम डायरेक्ट करता है direction देता है कि हुमरा जुम्ला कौन से वक्त से तालूग रखता है सो जी आगे देखिए subject, verb और object जैसे हम पहले बात कर चुके हैं कि subject क्या है actor verb, action और object, place of action यहाँ पर थोड़ी सी misunderstanding शायद पाई जाती है कि हम पढ़ाती यह हैं कि subject जो है वो actor है, काम करने वाला क्या हो कि अगर कोई काम ना हो रहा हो जुम्ले में यानि कि verb जो है, action है क्या हो अगर हमारा verb जो है वो किसी action को reflect ना कर रहा हो जैसे अली इस आगुड वाई, आखली sentence देखिए तो अली जो है, he is not doing anything कुछ भी नहीं कर रहा वर्ब और object, यह subject का टेंस के हवाले से इतना रोल होता है कि subject singular और plural के हिसाब से हम आगे verb और helping verbs को इस्तमाल करते हैं पर दुबारा इस बारे में subject verb के बारे में बात करेंगे, so present indefinite जो है अगर हम इसकी identification देखें अगर हम देखें कि present indefinite होता क्या है तो जी present indefinite tense के अंदर हम किसी भी शक्स की जो routine है present में कोई habit है present में कोई universal truth है, को scientific fact है जैसे वो रोज सुबास वेरे उठता है वो हर रोज सुकूल जाता है जमीन सुलच की गित गुमती है चांद जमीन के गित गुमता है इस तरह के sentences जो है वो present indefinite कहलाते हैं और अर्दू के जमलों में आम तोर पर ता है, ती है, ते हैं वगरा आता है तो अगर हम इसके structure की जाने में जाएं helping verb जो present indefinite में है वो positive sentences यानि के जो simple sentences है मुस्बत जमलों के अंदर कोई भी इस्तमाल नहीं होता और negative और interrogative sentences के अंदर do या does इस्तमाल होता है और इसी तरह verb जो है उसकी first form और साथ में s या es का इजाफा वो subject के लिहां से होता है अगर अगर आप subject देखें अगर आपका subject हीशी it या कोई singular noun हो तो verb की first form साथ में s या es का इजाफा होगा और अगर आपका subject plural है तो simple verb की first form आएगी s या es का इजाफा नहीं होगा और अगर हीशी it या singular noun आजाता है तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि verb की first form के साथ सिर्फ s आएगा या es आएगा तो अगर आपका subject singular है हीशी it है या singular noun है और आपका verb c h s h s s x or o इन पांच लेटर्स में से किसी पे भी खतम होगा तो es का इजाफा वरना सिर्फ s का जैसे देखिए go है o पे खतम हो रहा है तो es का इजाफा want t पे खतम हो रहा है तो simple s का इजाफा होगा तो simple sentence अगर आप देखें तो जो इसकी formation है वो इस तरह से होगी subject first form of verb के साथ s e i i s और साथ में object अगर आप example देखते हैं तो हम आम खाते है हम plural है we तो eat simple verb की first form चुकि वो वी plural है तो verb के साथ s e i i s का इजाफा अजाफा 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 होगा he likes his teacher इसी तरह अगर आप negative sentences को देखते हैं तो जी English language में जो negative और interrogative sentence है वो without helping verb आम तोर पे नहीं बनते तो इसमें अब helping verb जो है वो do या does इस्तमाल होगा तो subject, do does के साथ not, verb की first form और object अब यहाँ पे verb की first form के साथ S.E.A.S. का इजाफा नहीं होगा अब जो change है वो सिरफ helping verb में आएगा तो subject आपका अगर he she it है या कोई singular noun है तो does not आएगा अगर आपका subject plural है तो do not आएगा जैसे हम बुरी किताबें नहीं पढ़ते हम we plural है तो helping verb do not आएगा we do not read bad books देखिए read के साथ हमने किसी किसम की कोई तबदीली नहीं की इसी तरह वो अपने हाथ नहीं दोती वो singular है she तो does not आएगा और साथ में wash देखिए कि verb की form में हम किसी किसम की तबदीली यहां पे नहीं करेंगे she does not wash her hands इसी तरह अगर आप interrogative sentences देखें तो interrogative sentences को बनाने के आम तरुबे दो तरीके होते हैं एक आप helping verb को शुरू में लगा लेते हैं या फिर को WH family का word जैसे what, where, when, we इस्तमाल होता है तो आम तरुबे helping verb को हम शुरू पे ले आते हैं तो helping verb शुरू में आजागा क्या तुम जूट बोलते हो क्या तुम you जो है चुँके हम plural वाले rules के साथ इस्तमाल करते हैं तो इसलिए do आएगा do you tell a lie इसी तरह क्या अली स्कूल जाता है तो अली जूँ है चुँके singular है तो इसके साथ does आएगा और does शुरू में आजाएगा subject के लिहाँ से जो तबदील होता है component वो इसका हमारा helping verb है वो देखिए do और does आगे जी interrogative sentences interrogative sentences जो है इनके अंदर negative और interrogative दोनों sentences के rule इस्तमाल होते हैं तो हम interrogation के लिए helping verb शुरू में ले आते हैं और जो है हम question mark जुमले के end पे लगाते हैं तो जो है negation not इसमें इसमें इस्तमाल होगा तो क्या वो cricket नहीं खेलता क्या वो वो चुंके singular है तो does he और negative बिनाने के लिए not play simple play आएगा इसके साथ किसी किसम की कोई तबदीली नहीं होगी does he not play cricket इसी तरह क्या लड़के स्कूल नहीं जाते तो क्या लड़के स्कूल नहीं जाते लड़के चुंके यहां पे plural है तो अब does नहीं आएगा do आएगा तो do the boys चुंके यह negative भी है तो not आजाएगा यह याद रखिएगा कि negative interrogative में जो not है वो helping verb के साथ नहीं इस्तमाल होता वो subject के बाद आता है तो do the boys not go to school यह देखिए go जो है यहां पे simple verb की first form इस्तमाल होई है हम यहां पे किसी किसम की कोई तबदीली इनके साथ नहीं करते I hope you people are understand if you have any question you are free to ask Allah